नमस्कार, आप देख रहे हैं prime TV, मैं हूं मनीष भदौरिया। उत्तर प्रदेश के kanpur dehat से हृदय विदारक घटना सामने आई थी, जिसके बाद से सभी विपक्षी पार्टियां उत्तर प्रदेश की योगी सरकार के खिलाफ लामबंद हो गई। इसी सिलसिले में उत्तर प्रदेश Congress ने आज अपने प्रदेश अध्यक्ष brijlal khabri के नेतृत्व में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और पीड़ित परिवार के प्रति अपनी संवेदना व्यक्त करते हुए न्याय की गुहार लगाई है।
परसों kanpur dehat की हृदय हृदय विदारक घटना को लेकर विपक्ष जो है योगी सरकार पर हल्ला बोल चुका है। इस समय हमारे साथ उत्तर प्रदेश Congress के प्रदेश अध्यक्ष brijlal khabri जी बातचीत के लिए मौजूद हैं। खबरी जी, परसों की घटना को लेकर आपने प्रदर्शन किया, आप राजभवन का भी घेराव करना जा, करने जा रहे थे, लेकिन आपको प्रशासन के द्वारा रोक दिया गया।
देखिए, जब जब Congress किसी भी पीड़ित परिवार की लड़ाई लड़ने के लिए निकलता है, किसी भी कानून के खिलाफ लड़ता है जो जनता के हित में ना हो, तब तब सरकार पुलिस को आगे करके सच्चाई को छिपाने का काम करती है। उन्हें डर ये है, सरकार को डर ये है कहीं Congress का डेलीगेशन राज्यपाल महोदय को सच्चाई ना बता दे और वो सच्चाई कहीं आपके माध्यम से जनता के बीच ना चली जाए। तो मेरे पास कोई जवाब नहीं है, सरकार के पास कोई जवाब नहीं है। इस सच्चाई को दबाने के लिए पुलिस का सहारा लेकर के हमें रोक दिया गया है और ये आश्वस्त किया गया कि राज्यपाल महोदया बाहर हैं, कल आने के बाद डेलीगेशन का जो डिमांड है वो उन तक पहुंचाई जाएगी। देर शाम तक हमें उनसे अवगत कराया जाएगा। अगर हम संतुष्ट होंगे, Congress पार्टी संतुष्ट होगी तो बात अलग होगी और नहीं संतुष्ट होगी तो ये हमारा जो कार्यक्रम है वो जारी रहेगा। पूरे प्रदेश में चल रहा है।
उत्तर प्रदेश में बुलडोजर का कल्चर एक आ चुका है, जिस पर लेकर तमाम विपक्षी पार्टियां प्रदेश सरकार पर निशाना साध रही हैं। आप इसको कैसे देखते हैं?
बुलडोजर तो बुलडोजर की तरीके से देख रहे हैं, वो नुकसान के अलावा फ़ायदा कभी पहुंचाता ही नहीं है। तो जिसने इस बुलडोजर कानून का ईजाद किया है वो सरकार के बारे में जनता जानती जा रही है और थोड़े दिनों में सब जान जाएगी। तो जिस जनता ने बुलडोजर बनाने वाली सरकार को बनाया है वही जनता इस बुलडोजर को ख़त्म भी कर देगी।
आप जो है कल घटनास्थल पर जा रहे थे, प्रशासन के द्वारा आपको रोक दिया गया। इसके बाद जो है आपका ये आरोप है कि जो भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं वो लगातार घटनास्थल पर पहुंच रहे थे, लेकिन विपक्ष को वहां जाने की अनुमति नहीं दे रही, दे रही थी।
तो वो तो सरकार के लोग हैं, उन्हें भेजा जा रहा था कि इसको किसी तरीके से रफा दफा करो, समझौते में लाओ। ये सरकार अपने सरकार के लोगों को भेज करके कर रही थी, लेकिन Congress को इसलिए रोका गया कि सच्चाई कहीं बाहर निकल के जनता के बीच ना चली जाए, जो हमारे लेने देने पड़ जाएं। तो इस कारण से हमारे डेलीगेशन को रोका गया और रोक करके पूरे दिन बिठा करके हमें डिटेन करके जो सच्चाई है उसकी हत्या की गई।
कुछ अज्ञात लोगों के खिलाफ भी मुकदमे दर्ज किए गए हैं और लगातार आप मुआवजे की मांग कर रहे हैं। क्या कुछ मांग Congress की तरफ से है और क्या कार्रवाई होनी चाहिए आपके लिए?
Congress के तरफ से मांग है पीड़ित पक्ष को न्याय मिले। दो दो हत्याओं के बाद पैसे दिला करके उन हत्याओं पर पानी नहीं डाला जा सकता है, उसको दफन नहीं किया जा सकता है। ये कोई मांग नहीं है, मांग न्याय की है। अगर इन दो महिलाओं जो मारी गई हैं इनको न्याय मिलता है तो इससे न्याय की बयार बहेगी। इसलिए Congress की डिमांड है कि जिसने अन्याय अत्याचार और इस कांड को किया है, चाहे प्रशासन के लोग हों चाहे जनता के लोग हों, इन्हें जेल भेजा जाए और यही पीड़ित पक्ष के लिए न्याय माना जाएगा।
महामहिम से आज आपकी मुलाकात नहीं हो पाई, अगला कदम क्या होगा Congress की तरफ से आपकी?
बता दिया हमने, बता दिया, पहले ही बता दिया हमने, आपको नहीं सुन पाए आप। हमें राज्यपाल महोदया के बताने के बाद अगर हम और हमारी पार्टी संतुष्ट नहीं होती तो यह कार्यक्रम जारी रहेगा।
तो ये थे हमारे साथ उत्तर प्रदेश Congress के प्रदेश अध्यक्ष brijlal khabri जी, जिन्होंने कहा है कि अगर राज्यपाल महोदया से महामहिम से मुलाकात उनकी नहीं हो पाती तो इस प्रकार के इस प्रकार के प्रदर्शन जो है उत्तर प्रदेश में प्रदेश स्तर पर व्याप्त रहेंगे। और लगातार जो है प्रदेश अध्यक्ष ने यह बात कही है कि न्याय की मांग वो कर रहे हैं। जो पीड़ित परिवार है वहाँ पे दो लोगों दो लोगों की हत्या का हत्या हो गई है, इसके लिए वो न्याय की मांग कर रहे हैं, मुआवजे की मांग कर रहे हैं। वीडियो जर्नलिस्ट सुधीर के साथ मैं विवेक शाही, prime TV lucknow.
नकल दुबे कानपुर में हुए बुलडोजर कांड के बाद उत्तर प्रदेश में सियासी सरगर्मियाँ बढ़ने लगी हैं। सभी विपक्षी पार्टियाँ इस मुद्दे पर प्रदेश की योगी सरकार को घेर रही हैं। इसी सिलसिले में आज यूपी Congress अध्यक्ष brijlal khabri के नेतृत्व में Congress कार्यकर्ताओं ने आज प्रदेश सरकार के खिलाफ जमकर विरोध प्रदर्शन करते हुए सरकार के खिलाफ नारेबाजी भी की है।
हम सरकार के जनमानस पर हो रहे हमलों से जनता को बचाने के लिए गुहार लगाने जा रहे हैं। हम लोग हमलावर कभी न थे, न हैं, न हो सकते हैं। ये जो बुलडोजर राज चल रहा है कि जब चाहे जिस गरीब को, जिस मध्यम वर्गीय को मार दो, निपटा दो, जला दो, गिरा दो, भगा दो, ये नीति, इस नीति के खिलाफ Congress पार्टी ने आज ये यहाँ पर ये प्रदर्शन करने का प्लान किया है। कल हम लोग करीब छः घंटे नवाबगंज टोल पर बैठ करके चले आए, पुलिस की गिरफ्तारी में थे हम लोग जो है। हम लोगों की जो पीड़ा है वो आम जनमानस की पीड़ा है कि भाई हम लोगों ने गुंडागर्दी के खिलाफ ये आवाज़ उठाई है और ये गुंडागर्दी कदापि बर्दाश्त नहीं होगी, चाहे वो सरकार के द्वारा चाहे किसी के द्वारा हो।
फिलहाल हमारी खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश प्रदेश की खबरों के लिए देखते रहिए Prime TV. नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।